हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मों धठा वैसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ अभी अभी साउथ में दक्षिन भारत में काफी सारी हल्चल मश गई है क्योंकि तेलबू न्यूच चैनल जो थी उसके एंकर राधिकार एड़ी उसने खुदकुशी कर लिया एक एप्रिल दोजार आठरा को उसने खुदकुशी किया पांचवी मंजिल से वो कूद गई उसने चिठी में लिखा है कि माय ब्रेन इसमा एनिमी मतलब मेरा जो मस्तिश्क है ब्रेन जो है तो वही सबसे बड़ा मेरा दुश्मन है मानुवी ब्रेन जो है मस्तिश्क भेजा जिसको बोल सकते हैं और मन इनके जगडे में उसके ब्रेन ने विजय प्राप्त कर लिया ऐसा क्यों होता है देखो हमारी इंस्टिंक्ट जो है इंस्टिंक्ट वो रहती है कि नहीं हमने जीवन जीना चीए मतलब हर एक को जीवन जीने की बहुत इच्छा होती है मरने की किसी की इच्छा नहीं है फिर आदमी खुदकुशी क्यों कर लेता है तो क्या प्रॉब्लम है उसने वो जो परची लिखी है वो परची में उसने लिखा कि my brain is my enemy उनको ऐसा रखता है जो भी खुदकुशी कर लेते हैं उनको ऐसा रखता है कि अभी जीना जो है वो ज्यादा दर्द भरा है अभी जीना जो है वो ज्यादा दर्द दे रहा है क्लिप दे हो गया है इसे अच्छा मर गे तो अच्छा है और इसलिए वे वो खुद कुछी कर लेते हैं क्योंकि हमारा जो है पेन प्लेजर प्रिंसिपल है जीवन जहां पेन है वो काम नहीं करेंगे यहां प्लेजर है वो करेंगे तो नाओ इटीज लेसे painful to die कम दर्द भराय भी मर जाना जो राधिका रेड़ी थी वो उसका तलाख हो चुका था single parent थी उसकी जो लड़की है उसको autism है और उसने कभी ऐसा बाहर बताया नहीं कि वो निराश और हताश है और उसने खुदकुशी कर लिए कफी सारे लोग है कि जो depression के मरीज है और वो खुदकुशी कर लेते हैं बाहर मालों भी नहीं पड़ता actually आत्मत्या करना है खुदकुशी करना है उसके लिए बहुत सार्स लगता है वो कहां से आता कहां से वो आता इसलिए है है कि वे जिना भी मुश्किल होगा है मतलब वो बहुत तकलिब्द है तभी मर जाना अच्छा है जो हमारे देश के आकड़े है 2015 के उसके मुताबिक हमारे देश में 1,33,623 लोगों ने खुदकुशी कर लिया और National Crime Record Bureau जो है उसके अनुसार 95,288 उसमें के पुरुष है और 42,088 लेडिस है उसमें से यह देखा गया कि Neuropsychiatric Illness जो है मतलब जो बिमारी है मनुविकार वो 42,080 लेडिस में दिखाई गई और 29 पुरुष में मांसिक बिमारी दिखाई गई जब डिप्रेशन होता है तो ऐसा निक है हो सिरस्प हो सकता है कि उसको कोई शालिक बिमारी वो उसकी वज़े से डिप्रेशन आया हुआ है तो वह भी हम को देखना पड़ता है साइकेड में में ऑूए管 मतलब निराश और रोना आना, सुबह जल्दी निन खुल जाना, या दिन बर अच्छा रहना, शाम को बोच जाना, तकलिव हो जाना, खाना खाने की इच्छा ने होना है, ज्यादा खाना खाना, कभी किसका वजन कम हो जाता है, ज्यादा वजन बढ़ जाता है, कोई काम में मज़े नहीं आता, खुशी नहीं लगते उसको कोई काम, गुमना फिरना उसका कम हो जाता है, हल्चल कम हो जाती है, बहुत थकाना जाती है, थक जाता है आदमी, कोई काम में मन ने लगता, attention, concentration ने होता, और खुद कुश के विचार बार बार आते रहते हैं, बिना कुछ वज़ा हो कि, और फिर यदि कुछ ज़्यादा है, मतलब कुछ कारण है, तो फिर प्राब्लम में ने, मतलब ऐसा है कि, बिना कारण का depression आता है, जिसमें chemical लोचा होता है, और फिर depression कोई कारण से आ गया, जो हम देखते हैं कि, बहुत बड़े-बड़े industrialist है, उद्योगपती है, बहुत बड़े-बड़े actress, actresses है, या मतलब माने जाने हस्ती है, students है, 10th के या 12th के, मतलब ऐसे जो लोग है, वो खुद कुछ एक्दम फटाक से कर लेते हैं, तो ये जो लक्षन है, ये लक्षन में ये देखना है, कि बहुत सिर्फ डिप्रेशन स है, जिसमें कोई problem नहीं है, brain में, मानसिक बीमारी है, या फिर कोई शारिक बीमारी उसकी वज़े से वहाया हुआ है, हो सकता है कि thyroid की बीमारी है, जिसमें depression आता है, भेजे का tumor है, या vitamin deficiency है, उसमें हो सकता है, कोई ये देखना पड़ता है कि कोई और बीमारी है, जिसके लगों को लथ है, उनको depression आता है, या बहुत पुरानी बीमारी है, उससे depression आ सकता है, तो उनको ये देखना है कि बहुत को depression आने के लिए, मतलब सिर्फ depression ही है, उदास इंता है कि कोई शारिक कारण से depression आया हुआ है, इसलिए अभी हमारा एक citizen, करके नागरी करके हमारा ये ये लोगों को लगता है कि ने अभी कुछ बचा ही नहीं है, मेरे जीवन में, बाहर से तो अच्छे दिखते हैं, अंदर से पता नहीं क्या चल रहा है दिमाग में, इसके उपाय क्या है, कि एक तो दबाई लेना, medicines लेना, फिर ज्यादा depression ही है, तो regular exercise कसरत करते हैं regularly, सकारा पढ़ाई करना, मतलब motivational books है, motivational videos है, वो देखना, regular diet खाना बरबर खाना, कोई addiction नहीं करना, शराव अगरी कुछ लेना नहीं, लोगों से मिलना आके लेने रहने का नहीं है, और psychotherapy कर लेना, counseling कर लेना, psychiatrist को मिलके, counseling करके, जो विचार जो दिमाग में आ रहे है, तो उसके करता हूँ, hypnotherapy करता हूँ, relaxation exercises देता हूँ, तो उससे भी काफी फरक पड़ता है, और जब हम counseling करते हैं, तो उससे देखने का नजरिया जो है, वो अलग हो जाता है, जीवन के तरफ देखने का नजरिया, तो psychotherapy, मानसवचार, उसके साथ सद्दवाई, यह दी करते हैं, तो फिर से जो नवबत आई, और राधिका रेड़ी के जो डेट से, जो नया विचार एकदम चालो हो गया, यह ऐसा कैसा हो सकता है, ऐसा कैसा हो गया, तो इसके लिए हम सतर के दी रहते हैं, तो कभी सारे जान हम पचा पाएंगे, आपके संपर्ग में काभी सारे लोग होंगे वीडियो लोगों को शेर करो, उनको मतलब स्पेशलिस को मिलने के लिए सला दो, आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो जरू सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, और वो बेल का जो चिनना आता है, उसके पर आप प्रेस करते हो, तो मेरे चैनल के नोटिफिकेशन आपको, मतलब वीडियो की नोटिफिजन आपको सबसे पहली बार आजाएंगे, आप जिरूर आपके फेस्बूक के ओपर, वाटसेप ग्रूप के ओपर यह जिरूर शेर करो, तैंक्यू वेरी मच्छ, क्सि का यहिए जिरू झाहे!